वेलोा फ्रेंड जैश्री राधी में मोहिदी पचोरी आपका अपने चैनल चाहिए राधा मोहिदी करें, आज हम आपके लिए लेकर आए मिनी पटेटो गी तेश्टी सब्ची शायद ही पहले आपने इस तरह से सब्ची बनाई और खाया होगी चलि फ्रेंड इसकी सब्ची बहुत टेस्टी भनती है तो यह आलू हमने बोईल कर लिये और इनको हमने छील लिया है और इसको थोड़ा सा ठंडा होने दिया है तो यह हमने मिनी पटैटो ले लिये इसके लिए हमने एक रफली प्याज काट लिये बार से किकालिया लिये अधरन के अधरन के लिये हैं गली जॉह हमने लुटक्तेशा वाजेस टुक्ड़े अधरके ले लिये है अगे हमने किद्गिली दो टमात ले ले मीनी पटैटो की सबूची करदाना OFF शुरू करते bur hurry अंधे नगि पएं रटत लिया हम इसमें डाल ले थ पर तो वो डाल सकते हैं, ओएल को मच्चे से घरम होने देते हैं, ओएल हमारा गरम हो गया है, तो हमारा बिसमें डाल देते हैं, आदा चमच जीरा, जह साथ, हम काली मिस्ट डालेंगे, एक डालेंगे, काली लाची, एक डालेंगे, हरी लाची, तुकडा डालेंगे, दाल चीनी का, 2-3 लाउंक अब इनसब्स भूनी देते हैं दालेंगे एक तेजपता जिसको हम और तोड लिया है अब इनसब्स भोन्ने देते हैं रुइन बून्स बून्स भूना सब देते हैं तक हम इसमें डालेते हैं लैसल आलेमेस, ऊधरय और रपकनी कटेबस क्याज अब नेटें थोड़ा होने दो भून लिटेंगे बहुत ज्यादा हमको ली भूनना है यह पिछरी गोई दगाउं करना तो भूनना है प्राइज हमारी ठ्राइज होने तुकी है तब हम इसमें राद आदेंगे कट्वए टमाटर अठ अब माता अबादन दूख नज़्ञ लेहा है वा थे तर्षाल थोड़ा सा मंग। बशेटमें अब इसमेट कर लोगा होने अधिक को मिक्स कटना दिमता होको है तो माइटर हमारे थोल्कों तवह होगए है जोरी 7 विख से इंफ our doesn watch रोटर होगए है लाजसरे लट्ट हागते लगए है विख्धत कई smart culture को कर देते हैं बन प्यास त्माटरि छोड़ धेते हैं से प्यास त्माटर हमारे अच्छे से थंड हो चुके हैं तो एक मिक्सी काइंडर में इनको डाल के ड्रैंड कर लेते हैं तो देखिए प्यास टमाटर का हमने बारिक पेस्ट बना लिया है तो चलिए मिनी पटेटो बनाना शुरू करते हैं पैं रख लिया है अब इसमें डालेते हैं एक चमस मस्टर्ड ओयल आप जो भी कोकिंग ओयल पसंद करते हो वह डाल सकते हैं अब ओयल पो मच्छे से गरम होने देते हैं ओयल हमारा गरम हो गया है तब हम इसमें डाल देते हैं मिनी पटेटो अब इसको गोल्डन ब्राव होगे तब श्राइट कर लेते हैं पटेटो को चलाते हुए गोल्डन ब्राव होने देते हैं मिनी पटेटो हमारे गोल्डन ब्राव हो चुके हैं धम जैस को कर दोके बन अम सब्सकी बनाना शुरू करते हैं तो हमने इसके लिए कड़ाई रख दिये आप चाहें तो सेम पेन ले सकते हैं लेकिन हमारा पेन छोटा था तो इसलिए हमने दूसी कड़ाई ले लिए तो हम इसमें डा देते हैं मस्टर्ड और एक चमच आप जो भी कोकिंग वाल खाना पसंद काते हैं तो हो ले सकते हैं और को गरम होने देते हैं हमारा अच्छे से गरम हो गया है तो हम इसमें डाल देंगे अपना पिसागवा क्या टमाटर का मसाला मसाला हमने डाल दिया तो हम इसके डालेगे आजा चमच कास्मी लाली इसके सर्जी का कला पहुंत ही अच्छा आता है अब हम इसमें डाल देंगे कुछ बेसिक मसाले तो यह हमने लाल मश्च पाउडर ले लिया है स्वाधन स्वार चमच हमने हल्दी पाउडर ले लिया है एक चमच हमने धनिया पाउडर ले लिया है और स्वाधन स्वार नमक ले लिया है नमक हमने पहले भी रास टमाटर में डाला था इसलिए आप अपने टेस्ट के अकोड़ी ले सकते हैं तो हम इन सभी मसालों को डाल देते हैं इन सभी मसालकों अच्छे भून लेंगे मसालकों जब तक भूनेंगे जब तकी मसाले तेल रिलीस ना करने जब तक भून चुके हैं और तेल की रिलीस हो गया है तब हम इसमें डालेंगे यह हमने तीन चार्चमच धई ले लिया इसको हमने फ्रेंट लिया है तो ड़ी को डाल देंगे अब धई तक भी डाल के साब भून लेके मसाला मारत जासे भून चुका है अब तेल की रिली हो गया है तब हम इसमे डाल देंगे अपने फ्रैक की वर बिनी पटेटो अब इसको मर्चेते मसाले के साथ मिक्स कर लेंगे पटेटो मारे मसाले के साथ अच्छेते मिक्स हो गया है तब हम इसमे डाल देंगे जिर्जार में मसाला पीछा था उसी में पाणी डाल दिया है तो वही हम पाणी डाल देए ग्रेवी आप अपने टेस्ट के अकोडिक रख सकते है जैसे आप खाना पसंद करते हैं लेकिन पाणी थोड़ा सा ठीक डाल दिया है क्योंकि थंडी होने के बाद सब्जी गाड़ी हो जाती है तो हम सब्जी को पकने देते हैं डखकर लगा के 5-7 मिनट तक स्लो फ्लेम पर बनने देते हैं सब्जी को खोल के देख लेते हैं किता अच्छा कलर आया है सब्जी को खुष भूभी बहुत अच्छी आ लिए सब्जी को जला देते हैं सब्जी हमारी एकवम पर्फेक्ट बनिया है अब हम इसमें डाल देंगे कसूरी मेती और डाल देंगे हरा धनिया सबी को डाल को मिक्स कर लेते हैं गर्म गर्म सब्जी को सर्व करते हैं सब्जी देखने में इतनी तुंदर लगे है तो खाने में इसमें किते टेस्टी होगी अब इसको पर थोड़ा सा फ्रेस धनिया हो डाल देते हैं इससे हमारी सब्जी देखने में और ज्यादा अच्छी लगेगी क्योंकि दनिया हमारी सब्जी की जान उता है करदे हमारी मिनी पतेटी की सब्जी को सब्जी को पलाव चावाल के साथ रोटी के साथ पराथे के साथ नान के साथ ओंगे इसी के भी साथ हम इसको एंजोई कर सकते हैं क्योंकि यह खाने में काफी टेस्टी लगती है तो फ्रेंट्स बताईएगा कि हमारी बनने आई हुई मिनी पटेटो की सबजी आपको कैसी लगी एक बार इस ट्रिक से आप भी बना के देखिएगा घर में सभी उंगली चाट-चाट की सबजी खाएंगे क्योंकि बहुत ही टेस्टी सबजी बनती है अब एक बार हमारी तरीके से बनाईए खाएए और अपने फैमिली के साथ एंजोई कीजिए और हमारी रादा मुईनी की रस्पी को लाइक शें सब्सक्राइब कीजिए और जया कर對कन को क्लिक करना ना भूलिये और फ्रेंग्स कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करकर बताइए का हमारी बनाई वी रैस्पी आपको कैसी लगती है तो चलिए फ्रेंट्स धर्इस बिलते है एक और यारेविय पिके साब के साथ झब तक लिए अधी करने बादूं